Welcome to F twenty four news. इस वक्त मेरे साथ हैं नासिर सरधनवी साहब, जो शायरी का शौक़ रखते हैं, एक शायर भी हैं और सीसी यूनिवर्सिटी से इस वक्त पढ़ाई कर रहे हैं और इन्हें किस तरह से शायरी का शौक़ लगा और किस तरह शायरी के क्षेत्र में आए, इनसे आज मैं जानना चाहूँगा। सर, आप इसके बारे में बताना चाहेंगे?
जी बिल्कुल, वैसे तो मैं स्टूडेंट हूँ मेरठ के अंदर चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी में उर्दू का।
जी सर।
लेकिन अगर शायरी के शौक़ की बात करें हम तो शायर जो होता है वो वक्त का नक़्क़ाद होता है। जब भी समाज के अंदर या माशरे के अंदर कोई बुराई आती है या कोई अच्छाई जन्म लेती है तो शायर उसका एहसास करता है, महसूस करने के बाद उसको अपनी शायराना अंदाज़ में नोक कलम करता है और नोक कलम करने के बाद आवाम के सामने, माशरे के सामने पेश करता है। तो मैंने वहीं देखा कि आज के हालात, आज के मुल्क के हालात, आलम के हालात ये है कि एक तबके को, एक कौम को बिल्कुल जुल्म का शिकार एक तरीके से बनाया जा रहा है और एक तबके, एक निचले तबके को, कमज़ोरों को, मज़लूमों को जो है जुल्म का शिकार बनाया जा रहा है, निशाना बनाया, उन पर तरह तरह की ज़्यादती की जा रही है। तो तभी जब मैं देखता हूँ तो मुझे इन चीज़ों का एहसास होता है, मैं महसूस करता हूँ तो मुझसे रहा नहीं जाता। यकीनन कहीं ना कहीं अंदर बहुत ज़्यादा मैं दुख का शिकार होता हूँ और मुझे दुख होता है। तब मुझे लगता है कि नहीं, इसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठानी चाहिए, इसके ख़िलाफ़ माशरे के सामने एक तरीके से हमें जो है इनकलाब बर्पा करना चाहिए और लोगों को जागरूक करना चाहिए, लोगों को बेदार करना चाहिए।
एक तरह से समाज को सुधारने का काम भी किया जाता है, समाज को सुधारने के लिए संदेश दिए जाते हैं।
जी। जी जी बिल्कुल। जब शायर शेर कहता है तो यकीनन मैं ये तो नहीं कहता कि हंड्रेड परसेंट, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ फ़ीसदी जो आवाम होती है वो समझदार होती है, पढ़ी लिखी भी है, तो ऐसा नहीं कि वो हमारी बातें ना समझे, हमारे शायराना अंदाज़ को ना समझे, वो कहीं ना कहीं उसको समझती है और एहसास करने के बाद उसकी फ़िक्र लेती है। तो कहीं ना कहीं इस चीज़ से एक सुधार की तरफ मैं समझता हूँ कि हम चल रहे हैं या और ये अदबी चीज़ है।
सर, आपसे जानना चाहूँ कि आपके वो शायरी का शौक़ कहाँ से लगा?
जी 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 मैं जैसे कि मैंने बताया कि माशरे के अंदर इतनी बुराइयाँ हैं और इस इस तरह का मामला है, तो मैं उन चीज़ों को देखता हूँ तो मैं मुझसे रहा नहीं जाता। मैं चाहता हूँ कि लोग बेदार हों, लोग जागरूक हों और इन चीज़ों को पढ़ें और समझें। तो मैंने बस वहीं से इन चीज़ों को देखा, जाना और उसके बाद इन तमाम जो माशरे के अंदर, समाज के अंदर आज हालात हैं, उन चीज़ों को मैंने लिया और अपनी शायरी के अंदर वहीं से मुझे शौक़ लगा शायरी का। तो मैं, मैं समझता हूँ कि ये शायरी का जो मैसेज और एक एसएमएस शायरी का पैगाम सिर्फ हिंदुस्तान या पाकिस्तान या एक दो मुल्क के अंदर ही नहीं बल्कि पूरे आलम के अंदर जाता है और आज के इंटरनेट के हवाले से शायरी का पैगाम पूरी दुनिया में जाता है। तो मुझे शायरी का शौक़ वहीं से लगा और यकीनन ये एक बहुत ही अदबी और बहुत ही मुहज़्ज़ब मैं समझता हूँ कि ये एक चीज़ है और बहुत अच्छा शौक़ है ये।
सर, आपको ये शायरी का शौक़ जो लगा है वो किसी से प्रेरित होकर लगा है या आपको अंदर से आवाज़ उठी, और आपके उस्ताद कौन है उसके बारे में जानना चाहूँगा सर आपसे।
जी जी, प्रेरित तो अक्सर हम होते ही रहते हैं। हम जब भी कहीं जाते हैं तो कहीं ना कहीं किसी से मिलते हैं, तो कहीं ना कहीं किसी से कुछ भी हम सीखते हैं। तो प्रेरित की तो बात यह है। और वैसे मेरे उस्ताद मोहतरम डॉक्टर प्रोफेसर यूनुस गाज़ी साहिब, head of the department of Urdu, Meerut college Meerut, और डॉक्टर मुकर्रम अली अदना मेरठी साहिब, वो मेरे गाइडेंस से मेरे उस्ताद हैं। और शायरी का शौक़ एक बेहतर है, बहुत ही अच्छा मुहज़्ज़ब शौक़ है, बेहतर फील्ड है और अच्छा डिपार्ट मतलब एक फ़ील्ड है। यहाँ से कही हुई कही हुई बात इस प्लेटफॉर्म से इस प्लेटफॉर्म से कही हुई बात <coughs> एक पूरे आलम के अंदर सुनी जाती है और इंटरनेट के हवाले से भी लोग इसको देख रहे हैं, समझ रहे हैं, सुन रहे हैं।
सर, मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप हमारे दर्शकों के लिए अपनी शायरी की चार लाइनें प्रस्तुत कर सकते हैं।
जी जी, मैं बिल्कुल पढ़ूँगा नाज़रीन इकराम के लिए और ये मेरे लिए बाइस फ़ख्र की बात है। मैं बतौर ख़ास चार पंक्तियाँ हाजिर करता हूँ, मुलाहिज़ा करें। मोहब्बत से अदावत का यहाँ पर आज दंगा है, मोहब्बत से अदावत का यहाँ पर आज दंगा है, जो है खादी के पर्दे में वो अक्सर एक लफंगा है। मैं अपनी जान भी इसके लिए दे दूँगा ए नासिर, मेरे हिंदोस्तां की शान अज़मत ये तिरंगा है, मेरे हिंदोस्तां की शान अज़मत ये तिरंगा है। मोहब्बत से अदावत का यहाँ पर आज दंगा है। बहुत बहुत शुक्रिया।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने बहुत अच्छी शायरी सुनाई। आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए, हमसे बात करने के लिए। और देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए F twenty four news.
Audio Jungle.